गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज आप लोग को English में हम बताएँगे time, समय के बारे में कि आप किसी को English में समय कैसे बताएँगे। मात्र दो सेकेंड में आप किसी को English में समय बताएँगे कि चार बजा है, साढ़े चार बजा है, सवा नौ बजा है, आप किसी को कैसे time बता सकते हैं। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं, हम ज़्यादा लंबा video नहीं बनाते हैं। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। ज़्यादा नहीं, सिर्फ ये आपको याद करना है इस तरीक़ा से, आपको मात्र फोर वर्ड मीनिंग के तौर पर याद करना है। जैसे देखिए साढ़े, तो साढ़े का क्या हो गया, हाफ पास्ट, पौने क्वार्टर टू, सवा क्वार्टर पास्ट। पक्का समय के लिए आप ओ क्लॉक का प्रयोग करेंगे। जैसे छः बजा है, दस बजा है, बारह बजा है, दो बजा है, पक्के समय के लिए ओ क्लॉक का प्रयोग करेंगे। देखिए इस तरीक़ा से, जैसे चार बजा है तो चार बजा है तो आप किस तरीक़ा से कैसे बनाएँगे। तो देखिए सबसे पहले चार बजा है तो it is four o'clock, इस तरीक़ा से, क्योंकि ये पक्के समय है, जो चार बजा है ये पक्का समय है। तो देखिए ओ क्लॉक का प्रयोग हुआ है, इस आप देख सकते हैं ओ क्लॉक का प्रयोग हो गया हो गया है। यहाँ पर देखिए साढ़े चार बजा है तो साढ़े चार बजा है, it is half past four, यहाँ पर ही देखिए हाफ पास्ट फोर का प्रयोग हुआ है। पौने तीन हुआ है, it is a it is a quarter to three, इस तरीक़ा से देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए सवा नौ बजा है तो सवा नौ बजा है तो it is quarter past four. और यहाँ पर देखिए दो सेंटेंस और है, उसी में हम समझा देते। देखिए यहाँ पर है जो कि चार बजकर दो मिनट हुआ है, इस तरीक़ा से आपको सेंटेंस आए कि इतना बजकर इतना मिनट हुआ है, तो इसमें कुछ नहीं, इसमें सिर्फ ये ध्यान रखना है कि हुआ है तो पास्ट का प्रयोग करेंगे और बाकी है तो टू का प्रयोग करेंगे, बस यही है। और बाकी टोटल सेंटेंस को उसी तरीक़ा से करना है। जैसे चार बजकर दो मिनट हुआ है तो it is two minutes past four हुआ है तो यहाँ पर ही पास्ट लगाएँगे और बाकी है तो यहाँ पर टू लगाएँगे, बस इसी को ध्यान देना है। इट का प्रयोग हम क्या कैसे करते हैं, इट का प्रयोग हम बताते हैं। समय, तिथि, दिन, महीने, साल, ऋतु, मौसम, ये सब के लिए जब ये सब आए सेंटेंस में तो हम इट का प्रयोग करते हैं। तो video कैसा लगा ये हमें कमेंट करके बताइए, और अच्छा video लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। आज ये ये video बढ़िया से अगर देखते हैं तो आपका समय जो है टोटल Clear हो जाता है। बस ये फोर वर्ड मीनिंग के तौर पर इसको याद करिएगा, आपका पूरा सेंटेंस जो है Clear हो जाएगा। time आप English में किसी को बता सकते हैं। तो आपको अगर अच्छा लगा हो तो शेयर करिए, सबको बताइए, वो भी समझ जाएगा। Thank you.